कॉफी बगएरा लोगों को बता है कि कॉफी बगएरा की उन्हों मुष्पजवानी मेरे दोस्त हैं आज हम इनकी कॉफी बगएरा की क्लिफ्टेन ब्रांच पर आये हैं पिलावल हाउस के विल्कुल सामने भाई तमीज से नाम लो ऐसा नाम कोई डाला आज है तो आज हम यहा गएज हम तो आज मेरा मुटना सब कुछ खाने का है तो देखो तो है आले आप केसे से बिल्किल जबरदस्त क्या खिलाएं बला है अपमज यह बता है क्या उप्षक काने में दो निक स्टाइक से बड़ा सब्रदस किसमा प्रसू कर देते हैं चिकन हम डिख करें तोनों करते हैं क्लब सेंविच कर दें और जो प्रॉंसांट है वह एग में क करें तकि चिकन और एक वो कफील आ जाएगा दश्ट हो गया दन हो गया है तो प्राइस कर दें और लाउनी कर दें आप एड़नी जर्फ एड़नी तब करें और अधिर श्रॉट इन आप में कर दें यह रहिए भादीनिंताद friction हूँ ध्याष सब्समें कारीब उसद्वां पिर खिंन जंद कुछ खाऊंगा सब्साथ खाऊंगा अच्छा मैंने कॉफी वगेरा आके बोला यार मुझे जो समझ आता है देदू यह तक्रीबन एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस जितनी गुंजाइस थी उतना मैंने मंगा लिया और यह तार अजार्ट सो रुपए गाय है अब मैं आपको स्टेब बस्टेब एक चीज़ सबसे पहले स्टार्ट करते है एस्प्रेसो कॉफी शॉट यह धाई सो रुपए का एस्प्रेसो कॉफी शॉट है अ प्योर सिंपल एस्प्रेसो 30 ml यह की कि कल लगती है यह शुगर- वोगा क्लब सैंड्मिच है अब के इसमें पहले से कि जाती है उसके बाद इसमें इसमें आइटम डालके उसके बाद जो है वो उसको पनीनी मेकर में डालते हैं तोड़ा सा स्क्वीज़ रोता है इसका बेनेफिट यह है कि एक क्रस्टी जादा होता है अब जहां तक इसकी फिलिंग की बात करें इनकी फिलिंग में कॉफी बगैरा का क्योंके इन हाउस कुछ भी नहीं होता है इसलिए इसमें जो अंडा डलता है उपकियावन नहीं होता वह पहले से अंडे का बैटर अंडे का ओमलेट जो है वो कुक्त होता है वो इसमें डलता है अगर मैं इसको अलग करके दिखा सकूंँ तो यह देखें यह अंडा इसमें पढ़ावाए यह ओमलेट है जोश कदू कश फॉर्म में बहुत एक कन्वीनियन और सिंपल सैंग्विच है उसके यह चिपस मिलते हैं अगर आपको यह चिपस नहीं चाहिए हो तो आप यह वाले फ्राइस आप कि अपाड़ में आता हूं यह बता दू इसमें चिकन की फिलिंग अन्डे की फिलिंग और चीज़ और चीजीं और चीज भी होती है आप तीनों चिज़ने डिस्टिंक्क फ्ल अच्छा नहीं है मगर यह एर फ्राइड हम तेल से बच जाते हैं यह फ्रोजन फ्राइज यूज करते हैं अच्छी ब्रैंड के नाम में या ले नहीं सकता और यह आपको पढ़ते हैं साड़े तीन सो रुट तो भाई हेल्दी घाना है तो पैसे दो देने पढ़ेंगे अब म मुझे पता है कि मेरी जिन्दगी का शायद ही कोई अफ़ता होता है जिसमें मेरी इनकी लाटे के साथ तस्वीरे नहीं होती अब लेता हूं मैं होट चॉकलेट यह है होट चॉकलेट होट चॉकलेट में मेरा फीड़बैक यह है कि इसमें माईलो टेस्स जादा है चॉकलेट का टेस्स कम है माईलो टेस्स का मतलब यह है कि मुझे इसमें चॉकलेट की फ्लिवरिंग कम आरी वो जो चॉकलेट का कि कहना वो नहीं आ रहा इसमें थोड़ी सी तो लेट सी यह मैंने पहली दफ़र ट्राइ किया है कोफी वगेरा में सारे आइटम का डिस्क्लोज कर दूँ के होट चॉकलेट के लावा तकरीबन सारे आइटम में पहले ट्राइ कर चुका हूँ और इसको बताने से जादा दिखाना जरूरी है यह आप इसको करीब से देख इसके अंदर आपको जो टेक्क्चर है जिसको अरदू में हम जालर कहेंगे और प्रॉपरली अगर क्रॉसांट की बात करें तो इसको हम हनी कॉम स्ट्चर कहेंगे करंबली है यह नहीं के तूटता है जब आप मुर में लेते हैं जब आप बॉइट लेते हैं यह दबर इसमें सिर्फ मखन डाल के खा लेता ना और मजा आता अब बापस द्रिंक्स पर आते हैं अच्छा अब यह है आइस्ट मोका एक चीज आपने नोटिस की है कॉफी वगरा वाले ना तो नहीं देते वो कहते हैं भाई स्टॉनी प्यों कोई जुरूत नहीं है महौल के लिए अल मेरे लिए नहीं मुझे आइस्ट मोका कोई प्रोड़क्ट यह बड़ी इंट्रस्टिंग प्रोड़क्ट यह शायद प्रोड़क्त मेरे खाल है कॉफी बगार के लाबर पूरे पाकिस्तान में आपको कई नहीं मिलेगी हो कह रहे हैं और बुराई ना करूं इसलिए ट्रॉ में कॉफी का फ्लेवर नहीं आया कस्टमर सर्वेस बहुत आला है इससे पहले कि मैं कुछ और बोलू उन्हें ने बोला में एक शौट और एड कर देते हैं यह मेरा रूपजा सौरी रूपजा कैपेचिनो विट एक्स्ट्रा कॉफी शॉट आ चुका है अब ट्राइ करते ह एक अजीब और गरीब कॉम्बिनेशन है ऐसा है कि आपको जहर के साथ चीनी मिक्स करके देदी एक आम आदमी के लिए समझा रहा हूँ जिसको ब्लैक कॉफी जहर लगती है ना जहर और चीनी मिक्स करके देदी जल्दी नहीं मरोगे बिल्कुल वह अलाय साब किताब है जो स्वीट टेस्ट रखते हैं उनको यह आइटम समझ आएगा मेरी समझ से बाहर है तो रुपजा कैपचीनो मैं यह जरूर कोंगा कि बजाए इसकी के सारी दुनिया के आइडिया हम चापे हैं हमें अपनी एक नाच्रल पॉड़क भी बनानी है सारी दुनिया में लोग अपन के भी फैन और मीठे के भी फैन है यूवल लाइक मेभी मेभी नाट बट इस इस एक पॉड़ा सा ड्राय लेमन केक का इश्य होता है कि सिर्फ वो नाम के लिमन केक इसमें आपको स्मेल और टेस्ट आरा है बस थोड़ा सा केक को मॉइस्ट होना चाहिए अब आता हूं मैं, ब्राउनी और उसके साथ पिगली भी आइस क्रीम, आठ आइटम मंगाएंगे, तो आइस क्रीम इंतजार तो नहीं करेगी, बाप की नौकर तो है नहीं मेरी, ब्राउनी आइस क्रीम में सबसे पहले, तो ब्राउनी आइस क्रीम समझने से पहले, सबसे पहल मेरे बड़े बेटे को ब्राउनी आइस क्रीम इसकी फेवरेट डिश है या की मैं फर आइस रीजन नहीं खाता अब यह जितने भी आइटम मंगाया है इसकी मैं रेटिंग देता हूं नमबर वन पर बगएर कोई डाउट लाटे कॉफी है एस्प्रेशो शॉट और लाटे एक की बात है दोनों एक ही चीज के बने में नमबर टू पे क्रोइसांट क्रोइसांट बहुत जबरदस प्राइज नमबर थ्री ब्राउनी नमबर फो लब सैमिच नमबर फाइव उसके बाद आइस स्मोका कैपचीनो दैन हाट चॉकलेट तो यह मेरी रेटिंग है यह तमाम आ गिया जो यह कास्टमर्स को देते हैं मैं अपनी वीडियो खतम करने वाला था कि मुझे वहां पे एक सहाब ने पॉइंट आउट किया कि में फीचर तो आपने बताया नहीं अच्छा अब इनके बिल में ना यह फुल टेक्नोलोजी इनेबल है यह देखें यह QR कोड है यह QR जाएंगे अब मैंने यह 4250 रुपय की परचेस किये तो मुझे 420 रुपय की बींज मिल जाएंगी अगली बार में आया तो मैं 420 रुपय वह बीज जो हैं वह मैं उसकी जगह पैसे अवेल कर सकता हूँ मेरे पास 420 बींज तो इसका मतलब मेरे पास 420 रुपय एप में में हैं जो के मैं रिडीम कर सकता हूँ आके तैंक यू जी बहुत शुक्रिया यार इसमें बड़ा मज़ा है